पाठ चार, शब्द और वाक्य वर्ड एंड सेंटेंस बच्चों, वर्णों के मिलने से शब्द बनते हैं। प्रत्येक सार्थक शब्द का कोई न कोई अर्थ अवश्य होता है। दो या दो से अधिक वर्णों से मिलकर बने सार्थक वर्ण समूह को शब्द कहते हैं। पढ़िए और समझिए। फ जमा ल बराबर फल। क जमा म जमा ल बराबर कमल। अ जमा च जमा क जमा न बराबर अचकन। उपर्युक्त वर्णों को जब मिलाकर हमने पढ़ा तो प्रत्येक शब्द का कुछ न कुछ अर्थ निकला। अब निम्नलिखित को पढ़िए। ल जमा फ बराबर लफ। ल जमा म जमा क बराबर लमक। अ जमा न जमा च जमा क बराबर अंचक। उपर्युक्त वर्णों को मिलाकर पढ़ने से कोई अर्थ नहीं निकलता, अतः वर्णों के सार्थक समूह को ही शब्द कहा जा सकता है। इसी प्रकार कुछ वर्णों पर स्वरों की मात्राएँ लगाने पर भी शब्द बनते हैं, जैसे ह जमा इ की मात्रा जमा र जमा न बराबर हिरन। स जमा आ की मात्रा जमा ब जमा उ की मात्रा जमा न बराबर साबुन। म जमा छ जमा ल जमा ई की मात्रा बराबर मछली। कुछ शब्द संयुक्ताक्षरों द्वारा भी बनाए जाते हैं, जैसे प जमा त जमा त जमा आ। ग जमा उ की मात्रा जमा ब जमा ब जमा आ की मात्रा जमा र जमा आ की मात्रा। ब जमा च जमा च जमा आ की मात्रा। वाक्य। शब्दों को सार्थक क्रम में रखने से वाक्य बनता है। निम्न प्रकार के वाक्य अर्थ को सही प्रकार से स्पष्ट करते हैं, जैसे, रही है पढ़ा बच्चों को शिक्षिका। शिक्षिका बच्चों को पढ़ा रही हैं। है किसान हल जोत रहा। किसान हल जोत रहा है। यहाँ चित्र के नीचे आए पहले दोनों वाक्यों से अर्थ स्पष्ट नहीं हो रहा है, क्योंकि इन दोनों वाक्यों में शब्दों का क्रम सही नहीं है। दोनों चित्रों के नीचे आए दूसरे वाक्य अर्थ को पूर्ण रूप से स्पष्ट कर रहे हैं। पहले वाक्य से पता चलता है कि शिक्षिका बच्चों को पढ़ा रही हैं और दूसरे वाक्य से पता चलता है कि किसान खेत में हल जोत रहा है। शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है।